रेलवे देश भर में ट्रेनों का संचालर निर्धारी स्क्याजूल पार कर रेलवे की लेडला तीफी वाली छवी को सुधारने में लगा हुआ है उत्तर पश्रिम डेलवे जोकी राजसान की करीब 50 में फीज़ी शेत्रफल को समेटे हुए है उसने अपने शेत्रातिकार में संचालित हो रहे ही करीब 50,000 ट्रेनों को राइट टाइम पर संचालित कर लगातार तीसरी बार देश में फर्स्ट रैंक हासल की है एक रिपोर्ट देखिएगा ट्रेनों को समेट पर संचालित करने की बड़ी वज़र रिकोर्ट ट्रैक डबलिंग और इलेक्रिफिकेशन है रेलवे ने विशले दो साल में उत्तर पश्रिम रेलवे के चारो मंडलों में करीब 148 किलोमेटर ट्रैक पर डबलिंग की है जिससे अनावशक ट्रेनों को क्रॉसिंग के लिए नहीं रुखना पड़ता वहीं एक हजार पैसट रूट किलोमेटर पर इलेक्रिफिकेशन किया गया है वर्तमान में जैपुर सहित चार मंडलों में करीब 150 ट्रेनों का संचालन इलेक्रिक इंजन से होता है ट्रेनो ओप्रेशन एक्सपर्ट डीपी मिश्रा और दर्शनलाल तनीजा ने बताया कि लेक्रिक इंजनों में डीजल इंजनों की अपैक्षा ऐक्सिलरेशन और डी एक्सिलरेशन तेज होता है यानि लेक्रिक इंजन कम समय में स्पीड पकरते हैं जेफर दिली सहित कई रूट्स पर स्पीड रिस्ट्रिक्शन घटा दिये गये हैं। करीब पिचेतर फीजी ट्रैक पर इलेक्रिफिकेशन कर दिया गया है। जिससे ट्रेनों की ओसत स्पीड 10-15 किलोमेटर प्रतिगंटा बढ़ गई है। जेफर दिली सहित विभिन रूट्स पर 36 से अधिक स्पीड रिस्ट्रिक्शन हटा है। वहीं विभिन टर्न आउट्स पर ट्रेनों की ओसत स्पीड भी 10-15 किलोमेटर प्रतिगंटे के इसाब से बढ़ा कर 20-30 किलोमेटर प्रतिगंटे की है। यानि अब ट्रेने स्टेशन प और बड़ी हुई स्पीड से एंट्री और एग्जिट कर सकती है। कोविड के बाद करीब 2 साल में रेलवे ने विभिन ट्रेनों के 430 स्टोपेज भी कम किये हैं। ये भी ट्रेनों की ओसत स्पीड बढ़ाने की एक बड़ी बचा है। इसके अलावा पिछले 5 सालों में प्रिदेश के लगभग 80 फीजदी रूट पर एडवांस सिंगलिंग सिस्टम लगा दिये का हैं। जैपूर, दिल्ली, एमदबाद, मुंबई। जैपूर, जोदपूर, जैपूर आगरा सहीत अन्ने रूटों पर सिगनल फेल नहीं हो रहे हैं। जिसके चलते ट्रेने अन इस तकनीक विक्सित की जा रही है। इस तकनीक में सेटिलाइट द्वारा रेडियो कम्यूकेशन के माध्यम से लोकोमोटिव और स्टेशन्स में आपसी समन्वे बनाया जाता है। जिसी लोकोपाइलेट को जहां एक और आगे आने वाले सिगनल्स की स्तिति के बारे में प पता चल जाता है। किसी लाइन पर अन्ने ट्रेन के आने खड़ी होने या नितकनीकी रुकावट का पता लगते ही ये तकनीक लोकोपाइलेट को अलर्ट करती है। और निश्यस समयावधी में ट्रेन में आटो ब्रेक लगा देती है जिससे ट्रेन एक्सिडेंट नहीं काशिराम चौधरी, First India News, जैपुर